तो ये सिद्ध हो गया कि सरनाईक साहब सब झूठ बोल के जा रहे थे। अब तो आप ही की सरकार थी ना, आप ही की सरकार ने सब जांच पड़ताल की ना, तो आप हर बार आके क्यों झूठ बोलते हो? आपके झूठ देने की ज़रूरत नहीं थी।
भाड़ा के कारण क्या हुआ?
तो तीन महीने का भाड़ा अननेसेसरी, मुझे पक्का नहीं पता, लेकिन चालीस पचास लाख रुपया आपके बचपने के वजह से ख़राब हुआ। न्याय मांग रहा था ना।
मीरा भाईंदर शहर के पूर्व विधायक नरेंद्र मेहता ने आज विधायक Pratap sarnaik गंभीर आरोप लगाए। पत्रकार परिषद लेके उन्होंने कई आरोप लगाए। हम जानते हैं किस तरह की पत्रकार परिषद थी और उनकी क्या मुद्दे थे। क्या कहेंगे मेहता जी, किस तरह की आज पत्रकार परिषद ली है आपने?
पत्रकार परिषद इसलिए थी कि मीरा भाईंदर को 500 फुट का हाउस टैक्स माफ़ी हो, ये हमारी सोच और इच्छा है। मुंबई में जब हाउस टैक्स माफ़ किया गया उसका हम स्वागत करते हैं, लेकिन उसको लक्की मीरा भाईंदर है मुंबई के। और अगर मैं आर्थिक वो फाइनेंशियल कैपेसिटी आदमी की देखता हूँ तो मुंबई से तुलना में मीरा भाईंदर की कैपेसिटी कम है। यहाँ 500 फुट का फ्लैट जो आदमी खरीदता है लोन वोन लेके, वो 30 लाख 40 लाख 50 लाख तक। मुंबई में तो जो खरीदता है एक करोड़ दो करोड़ में खरीदता है, तो उनको बोलते हो माफ़, और मीरा भाईंदर को नहीं भरना, ये कैसी दोहरी भूमिका है? तो इसके लिए आज हमारी बैठक थी। साथ ही साथ ये सरकार का निर्णय है, तो हमारे यहाँ के दो विधायक चुन के गए हैं, सरनाईक जी और गीता जी। इनका फ़र्ज़ बनता था, काम बढ़ता, सरकार से जाके लड़े इस शहर के लिए कि हमारे शहर के ऊपर अन्याय क्यों, हमारे शहर के ऊपर भेदभाव क्यों। आप मीरा भाईंदर का भी हाउस टैक्स माफ़ करने के लिए सरकार को मजबूर करना चाहिए था, लेकिन आपने वो नहीं किया। आपने आके हमारे मेयर मैडम को लेटर दिया कि हाउस टैक्स माफ़ करो। क्या वो दोनों विधायक है, दोनों को इतनी जानकारी नहीं है क्या कायदे की कि हाउस टैक्स माफ़ करने का अधिकार कॉरपोरेशन का नहीं है? कॉरपोरेशन की तरफ से प्रस्ताव भेजना है, लेकिन सरकार सक्षम है इस तरह का निर्णय लेने। लेकिन फिर भी हम तो अपनी तरफ से, क्योंकि हमारी भी इच्छा है कि कॉरपोरेशन के अंदर ये निर्णय लेके सरकार से विनती करें, लेकिन हम विनती कर सकते हैं, वो चाहे तो विनती को नियम में बदल सकती है। तो ये 25 तारीख को महासभा होगी, उसमें हम प्रस्ताव भेजेंगे सरकार को। अब देखना ये है, कमिश्नर भी उनका ही है, कमिश्नर उस प्रस्ताव को अप्रूवल के लिए भेजता है या कैंसिल के लिए भेजता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट। दूसरा, दोनों विधायक प्रस्ताव जाने के बाद क्या अप्रूवल करके लाते हैं कि नहीं लाते, इससे उनकी क्षमता भी पता चल जाएगी। अभी तक अगर हम देखें तो मीरा भाईंदर को कुछ भी उनसे मिला नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन फिर भी टैक्स के मामले में मैं उनसे विनती करना चाहूँगा आपके माध्यम से कि इसमें हम राजनीति मैं भी नहीं करूँगा, आप भी नहीं करेंगे, लेकिन वाकई में आपने दिल से मेयर को लेटर दिया तो फिर आप उद्धव जी, मेयर तो आपकी पार्टी के नहीं है, फिर भी आपका सम्मान कर रहे हैं, तो उद्धव जी और पालक मंत्री तो आप ही के पार्टी के हैं, तो आप उनसे भी सम्मानपूर्वक इसको मंजूर करके लाए। मैं दिल से कहता हूँ आपका भी अभिनंदन करूँगा जिस दिन इस शहर को टैक्स माफ़ी मिलेगी। लेकिन हम सब मिलकर राजनीति ना करें, लेकिन देखना यह है कि आपने राजनीति के लिए किया है या वाकई में इस शहर को देने के लिए किया है, ये जब आप सरकार मंजूर करेगी तब पता चलेगा।
राज्य में शिवसेना की सत्ता है, महानगर पालिका में भाजपा की सत्ता है, महापालिका में पत्र दिया जाता है टैक्स माफ़ी को लेकर, किस तरह का लगता है ये पूरा प्रकरण?
नहीं, मैंने यही कहा कि सरकार उनके जीआर निकाल सकते थे सीधा कि मीरा भाईंदर में 500 फुट के टैक्स माफ एग्जाम्पल, आप समझे, उसके लिए क्या कुछ ज़रूरी नहीं था, लेकिन फिर भी उनको चाहिए प्रस्ताव, भेज देता हूँ प्रस्ताव, लेकिन प्रस्ताव मान्य तो करके लाना चाहिए। और मेरी चिंता इसलिए है कि पिछले साल कोविड में हमने केवल एक साल के लिए कहा था कि लोगों का हाउस टैक्स आधा कर दो, एक साल। ये तो हम अभी बात कर रहे हैं परमानेंट की, कि परमानेंट 500 फुट का टैक्स माफ़ करो। ये तो हमने एक साल के लिए भेजा था, वो भी सरकार ने मान्य नहीं किया हमारा, क्योंकि दोनों विधायक जो है यहाँ बोलते कुछ और है, वहाँ करते कुछ और है। वहाँ उन्होंने कभी जाके मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हमारे शहर का विषय माफ़ कर दो 500 फुट, यहाँ बोलते सौ फुट, क्या बोलते सॉरी उस समय का हमने कहा पचास टका माफ़, उन्होंने कहा सौ टका माफ़ करो, हमने पचास किया, वो भी आपने मंजूरी नहीं दी।
हमें तो जरनेट से भी ये हाउस टैक्स से ही मिलता है, जरनेट होता है पैसा। अब पैसा कहाँ से आएगा अगर इस तरह की माफ़ी कर दिए तो?
नहीं, जब सरकार जो चीज़ करती है तो उसके लिए सरकार फिर अनुदान भी देती है। जैसे ऑक्ट्राई माफ़ किया तो सरकार ने अनुदान दिया और जीएसटी के माध्यम से पैसा लेती है सरकार, उदाहरण देता हूँ। तो वो तो एक सिस्टम ही है सरकार के अंदर, जब माफ़ी दी जाती है तो अब जैसे मैं अगर कहूँगा कहाँ से देंगे, तो हमारे यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी जो है वो सेवन परसेंट है, मुंबई में पाँच परसेंट है, अभी छः हुई रहेगी, उदाहरण देता हूँ। तो ये 500 करोड़ रुपए हम स्टैम्प ड्यूटी हर साल भरते हैं, उसमें से हमको दे सकती है रिटर्न, क्योंकि स्टैम्प ड्यूटी अल्टीमेटली भरते तो हम फ्लैट के ऊपर ही है ना, तो उनकी सुविधा कौन दे रहा है, पानी की कौन दे रहा है, लाइट की कौन दे रहा है, फायर की कौन दे रहा है, कचरा साफ सफाई वगैरह कौन दे रहा है, रास्ते को हम ही दे रहे हैं। तो फिर स्वाभाविक है स्टैम्प ड्यूटी आप लेके जाओ और हमको छोड़ दो, ऐसा नहीं होगा। तो उसमें से आप ये अनुदान हमें दे सकते।
आदित्य ठाकरे जी ने कुछ महीनों पहले एक ट्वीट किया था लिंक रोड को लेकर, किस तरह का ट्वीट है और क्या कहेंगे उस पर आप?
नहीं, मैं आदित्य ठाकरे जी का पॉजिटिव भूमिका लेने के लिए धन्यवाद ही करता हूँ कि Pratap sarnaik जी उनके पास विषय लेके गए दहिसर और भाईंदर के बीच का लिंक रोड, जिनको उन्होंने पॉजिटिव लेके कहा कि हम ये करेंगे। मेरी चिंता ये है, Pratap sarnaik जी ने उनको सच्चाई बतानी चाहिए थी। आदित्य ठाकरे जी को शायद पूरा पिछला इतिहास मालूम नहीं होगा। सरनाईक साहब ने बताना चाहिए था कि ऑलरेडी एमएमआरडीए ने रोड सैंक्शन कर दिया है और खर्चा भी साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए एमएमआरडीए करने वाले, ना मुंबई को करने की ज़रूरत है ना मीरा भाईंदर को। साथ ही साथ इस काम के लिए पाँच करोड़ रुपए मीरा भाईंदर को देने का भी निर्णय हुआ था कि डीपीआर वगैरह तैयार करने के लिए। हमारा रास्ता इसलिए नहीं अटका कि मंजूर नहीं है, हमारा रास्ता इसलिए नहीं अटका कि करेगा कौन, हमारा रास्ता इसलिए नहीं अटका कि पैसा कौन देगा, हमारा काम इसलिए ऐसा है कि थर्टी सेवन का मॉडिफिकेशन, मतलब पहला रास्ता जो था राधा स्वामी सत्संग के बीचों बीच से जाता था, अब बाहर से जाए इसके लिए खाली रुका हुआ है, तो गवर्नमेंट वो मंजूर करेगी तो काम को शुरुआत की जा सकती है, फिर उसमें और लगने वाले परमिशन मिलती है। तो विषय क्या है और जाके मांग क्या रहे हैं, ये हमारी चिंता है।
क्या मिसगाइड करते हैं ऐसा सरनाईक मंत्रियों को इस तरह लगता है?
अभी सरनाईक साहब को मालूम होना चाहिए ना, मीरा भाईंदर का मेहता साहब ने ऑलरेडी ये काम कर दिया, तो क्या बताना चाह रहे थे उधर? हाँ ठीक है, उनका काम बनता है कि अब काम शुरू नहीं तो उसके पीछे लगे कि भाई ये काम करो, तो वो जाके बोलना चाहिए था काम कब शुरू करो, बोलता है मंजूर करके तो ऑलरेडी मंजूरी है, उसको क्या मंजूर करोगे, पैसा कौन देगा तो एमएमआरडीए देगी, करने वाला कौन है तो एमएमआरडीए करेगी, उससे मुंबई करेगी भाईंदर करेगी, ये सब प्रश्न कहाँ से आया?
आपने पत्रकार परिषद के दौरान एक करोड़ रुपए खर्चा हुआ है सुभाष चंद्र बोस मैदान पे, इस तरह का आरोप लगाया, क्या था वो?
नहीं, वो अलग विषय था। वो ये था कि मीरा भाईंदर के अंदर जिस ठेकेदार को काम दिया गया उस ठेकेदार का हमारी बॉडी ने विरोध भी किया था। अंदाज से ये कोविड के अंदर एक मैदान बंद है, खेलने भी नहीं जाते, एक करोड़ रुपया खाली घास काटने का खर्चा कर दिया अभी तक ये लोग ने। इस तरह का ये गड़बड़ चल रहा है, जिसका हमारे नगर सेवक दिनेश जैन ने हाई कोर्ट में रिट पिटीशन भी फाइल किया है।
बीएसयूपी योजना का भी विषय लिया है आपने, क्या था बीएसयूपी योजना?
बीएसयूपी योजना ऐसा था कि Pratap sarnaik साहब पिछली बार आए थे, कहा कि बीएसयूपी के अंदर मीरा भाईंदर कॉरपोरेशन के अंदर बहुत सारे घर देने, कुछ घर तैयार हुए तो पहला किसको देवे, तो उसका लकी ड्रॉ किया गया था, भाई पहले ये ढाई सौ आदमी है, तीन सौ आदमी, इनको दो। Pratap sarnaik ने उस जब लकी ड्रॉ हुआ तो प्रशासन ने किया, कमिश्नर ने किया, और लकी ड्रॉ लकी ड्रॉ है ना, उसमें क्या होगा, उसके ऊपर भ्रष्टाचार हुआ, घोटाला हुआ, गड़बड़ हुआ, ऐसा आरोप करके सरकार के पास गए, सरकार ने उसको रुकने के लिए बोल दिया, स्टे दे दिया। अब हाल ही में सरकार का लेटर आया कि जो महानगर पालिका ने प्रक्रिया की वो सब बराबर है, इसमें कुछ भी गड़बड़ नहीं है। तो ये सिद्ध हो गया कि सरनाईक साहब सब झूठ बोल के जा रहे थे। अब तो आप ही की सरकार थी ना, आप ही की सरकार ने सब जांच पड़ताल की ना, तो आप हर बार आके क्यों झूठ बोलते हो? आपके झूठ के कारण क्या हुआ, ये प्रोजेक्ट में जो फ्लैट देने थे तीन महीने डिले हो गए, और उसके कारण उन तीन महीने का हमको भाड़ा, क्योंकि अगर फ्लैट देते तो वो लोग को भाड़ा देने की ज़रूरत नहीं थी, तो तीन महीने का भाड़ा अननेसेसरी, मुझे पक्का नहीं पता, लेकिन चालीस पचास लाख रुपया आपके बचपने के वजह से ख़राब हुआ, नुकसान हुआ इस शहर का। अगर आप जानकारी लेके लड़ाई लड़ते तो ये पचास लाख बच जाता ना, हमारे खाली पीली पचास लाख रुपया आपने जनता का डुबा दिया। ये मेरा आरोप है कि अगली बार जब भी आप आरोप करें, आपका अधिकार बनता है और आपको करना भी चाहिए, लेकिन जानकारी लेके करेंगे, तथ्य होगा तो काम में मजा आएगा। पहले का पंद्रह सौ कनेक्शन बोगस है, कमिश्नर बोलता है कुछ भी नहीं है, मतलब अभी नक्की करें ना। आप हर बार आके सबको काम पे लगा के चले जाते हो, बाद में पता चला खोदा पहाड़ निकला चूहा।
ये थे विधायक, पूर्व विधायक Narendra Mehta. इन्होंने विधायक, शिवसेना के विधायक Pratap sarnaik को, को कहा कि बचपने के कारण 50 लाख रुपए का महानगर पालिका का नुकसान किया है। आप देख रहे थे YSR NEWS, मैं अजीम तांबोली, भाईंदर।